आज हम बनाएंगे sem ki sabji बिल्कुल सिंपल तरीके से और बहुत कम मसाले में। तो दोस्तों, जिसे सेम पसंद नहीं है ज़रूर पूरा वीडियो देखिएगा। ये वीडियो देखने के बाद में ज़रूर बनाकर खाएंगे, इतना टेस्टी बनता है। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब भी ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों मैं आज बनाऊंगी sem ki sabji, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, लास्ट तक के वीडियो में बने रहिएगा। ये देखिए दोस्तों, मेरा साबिर आ गया, तो इसके साथ में मैं थोड़ा सा खेलने लगी। ये दोस्तों खाना बनाने देता ही नहीं है, तो चलिए इसके साथ में थोड़ा सा खेल लेते हैं, उसके बाद में हम खाना बनाएंगे। तो देखिए ये वीडियो <laughs> बनाती हूँ दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। तो इसे मैं दोस्तों यहाँ पे बैठा देती हूँ साइड में, ये मेरे साथ में रहेगा जब तक खेलेगा ये। ये देखिए मेरा बड़ा बेटा भी यहाँ पे है। तो चलिए दोस्तों हम सेम को अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। ये देखिए ये देसी सेम है। दोस्तों मैं सेम की सूखी सब्जी शेयर करी थी, बहुत टेस्टी बनता है। तो मैं क्यों सोची आज क्यों नहीं सेम की ग्रेवी वाली सब्जी शेयर करें। तो ये देखिए मैं सेम को इस तरह रेशा निकाल लेती हूँ। ये देसी सेम है इसलिए ये छोटे-छोटे दिख रहा है। इसकी सब्जी बहुत अच्छी बनती है और खाने में बहुत अच्छा लगता है। जिसको नहीं पसंद उन्होंने भी पसंद से खाते हैं, इतना ही टेस्टी बनता है। तो इसी तरह दोस्तों मैं सेम को अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ। इसका दोस्तों थोड़ा सा रेशा रहता है तो रेशे को हम निकाल देते हैं। और जो दोस्तों बीज पड़ गया है उसका हम छिलटा नहीं लेंगे, सिर्फ बीज को ले लेते हैं। और जो नरम छिलटा है वो मैं छिलटे के साथ में ले ली हूँ। ये देखिए
जितना नरम छिलटा था उसे मैं ले ली हूँ, बाकी जो बीज पड़ गया था सेम में उसका मैं सिर्फ बीज ले ली हूँ। तो इन सभी सेम को मैं पानी में रख देती हूँ, इसे मैं अच्छे से धुल के साफ़ कर लेती हूँ। साथ में मैं दो आलू भी ले लेती हूँ। आलू को मैं बड़े पीस में इस तरह कट करके रख देती हूँ। तो चलिए दोस्तों इसका हम मसाला बना लेते हैं। मसाला दोस्तों बहुत कम मसाला लेना है। एक प्याज ले ली हूँ, एक आड़ी लहसुन है, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इन सभी मसाले को मैं मिक्सी जार में रख लेती हूँ। दोस्तों मसाला दोबारा पीसने से मसाला फूल जाता है, ताज़ा भी हो जाता है, उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो मिक्सी जार में मसाले रख दी हूँ, थोड़ा सा पानी डाल देते हैं और मसाले को हम बारीक पीस लेते हैं। तो देखिए दोस्तों मसाले को मैं बारीक पीस ली हूँ, सभी सब्जी भी ले ली हूँ। साथ में एक छोटा प्याज है तड़के के लिए।
ये देखिए मसाला पीस ली हूँ। सेम आलू को भी अच्छे से धुल के इसे भी ले ली हूँ। आलू को बड़े बड़े पीस में ली हूँ। छिलटे के साथ में जितना नरम छिलटा था सेम ले ली हूँ। एक तेज़ पत्ता तड़के के लिए एक छोटा प्याज है। तो चलिए दोस्तों सब्ज़ी बना लेते हैं। गैस चालू करके कुकर रख देती हूँ। दोस्तों मैं कुकर में रखूँगी। कुकर में बहुत जल्दी पक जाता है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और बहुत टेस्टी बनता है। तो कुकर में मैं तेल डाल दी हूँ, तेल गर्म हो गया है तो एक तेज़ पत्ता डाल देते हैं और एक छोटा बारीक कटा हुआ प्याज डाल देते हैं। और प्याज को दोस्तों हम चलाते हुए अच्छे से लाल कर लेते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये देखिए दोस्तों प्याज अच्छे से लाल हो गया है। तो अब इसमें हम डाल देते हैं मसाला। तो पिसे हुए मसाले मैं डाल दी हूँ। इसमें मैं थोड़ा सा पानी डालूँगी। मसाले को मैं हल्का चला दी हूँ, थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। तो पानी को दोस्तों मैं डाल दी हूँ। तो अब इसमें हम कटे हुए सेम और आलू को भी डाल देते हैं। तो सभी सेम को भी डाल देती हूँ। ये बहुत सिंपल तरीके से बनता है, बहुत कम मसाले में बनता है और बहुत टेस्टी बनता है। तो देखिए सेम को मैं डाल दी हूँ, आलू को भी डाल देती हूँ। स्वाद अनुसार इसमें मैं नमक डाल देती हूँ। नमक दोस्तों अपने टेस्ट के हिसाब से ही डालिएगा। अब हम सेम आलू और मसाले को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो इसमें मैं इसी टाइम थोड़ा सा पानी मैं और डाल देती हूँ। टोटल दोस्तों इसमें मैं डेढ़ गिलास पानी डाली हूँ। अब हम इसमें छोटा काटे हुए टमाटर डाल देते हैं इसी टाइम पे। तो अच्छे से चलाने के बाद में लगा देते हैं कुकर का ढक्कन। चार से पाँच सीटी इसे हम आने देते हैं। ये देखिए दोस्तों पाँच सीटी हो गया है। पाँच सीटी जब आ जाए दोस्तों तो इसे हम एक मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देते हैं। डायरेक्ट इसका ढक्कन नहीं हटाएँगे। तो देखिए पाँच सीटी आ गया है। तो एक मिनट के लिए इसे मैं ठंडा होने के लिए रख दी थी। ये देखिए इसमें ज़्यादा हवा नहीं है। तो इसे मैं अच्छे से चला देती हूँ। ये बहुत टेस्टी बनता है दोस्तों, बहुत अच्छा लगता है खाने में। ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। सब्जी को दोस्तों मैं निकाल लेती हूँ। ये सब्जी दोस्तों आप रोटी पराठा के साथ खाइए, दाल चावल के साथ खाइए, इस तरह बनाकर खाइए sem ki sabji. चैनल पे नहीं तो चैनल को subscribe करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और इस तरह sem ki sabji ज़रूर बनाकर खाइएगा, बहुत टेस्टी बनता है। जिसे नहीं पसंद है उन्होंने भी पसंद से खाते हैं। साथ में दोस्तों गर्मा गर्म मैं पराठा रख ली हूँ, पराठे के साथ में मज़ा ही आ जाता है। तो इसे दोस्तों इस तरह पराठा तोड़ के खाइए, बहुत टेस्टी लगता है, खाने में मज़ा आ जाता है। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय दोस्तों।